नमस्काल सभी को, मैं मत्तू केवट, मैं आज आपको इस वीडियो के माध्यम से गणित बिशह में देखिए वेंजक व अक्छरों का उप्योग वेंजक व अक्छरों का उप्योग इसके बारे में मैं आपको जानकारी देने वाला हूँ कि इस तरह के सवाल सिस्वरित्ती के अंदर आते हैं और उसे हमें हल करना रहता है तो वेंजक वो अक्षरों का उपयोग में देखिए गनती किरिया जोड़ना घटाना गुड़न वो भाग करना मिला कर वेंजक दिया गया रहता है अर्थात इसमें जोड़ रहता है घटाना रहता है गुड़न रहता है भाग रहता है और उसको मिला करके वेंजक भी दिया रहता है इसमें करते क्या है अक्षरों का उपयोग गनित में किसी भी संख्या के लिए अक्षरों का उपयोग कर उसका गुणधर्म बताया जाता है अर्था जोड रहता है गुड़ा रहता है घटाना या भाग में अक्षरों का उपयोग किया जाता है और अक्षरों का उपयोग करके उसकी गुण धन को बताते हैं जैसे देखे एक उधारण दिया गया है ये गुडे सुन बरावर सुन ये गुडे सुन बरावर सुन हम जानते हैं कि किसी भी संख्या में सुन से गुड़ा किया जाए तो उत्तर सुन नहीं आता है तो और दूसरा उधारन देखिए टी धन्चार बराबर शोला तो टी बराबर कितना एक उधारन है कि इस तरह से बेंजक में वो अच्छरों का उपयोग करके सिस्वरित्ती की परिच्छा में इस तरह के प्रस्ण दिये रहते हैं और उन प्रस्णों को हमें बेंजक वो अच् देखिए अब इसको आगे देखते हैं वेंजक वा अक्षरों का उपियोग में पहला उधारन देखिए किस तरह से प्रशनाते हैं किस तरह से सवाल आते हैं बचीस भागे पांच धन चार है रिड है दो गुणे तीन इसको कोश्टक में दिया गया है तो इस तरह से जो सवाल आती हैं बच्चों इनको हल करने के लिए हमें सबसे पहले करना क्या होता है सबसे पहले हमें कोश्टक को हल करना है किसको हल करना है कोश्टक को हमें सबसे पहले हल करना है सबसे पहले हम कोश्टक को हल करेंगे कोश्टक हल करेंगे सबसे पहले हम कोश्टक को हल करेंगे इसको हमें ध्यान में रखना है इसके बाद हमें भाग की किरिया करनी है कोश्टक हल करने के बाद हमें भाग करना है वो भी हमें बाएं तरफ से करना है इस तरफ से सवाल को हल करना है इस तरह की सवाल हल करने के लिए हमें बाई तरफ से सवाल हल करना है और सबसे पहले हमें कोश्टक हल करना है अब कोश्टक के बाद हमें भाग हल करना है भाग के बाद एदिशवाल में गुरा है तो हमें गुरा हल करना है गुरा के बाद देखिए जोड है तो हमें जोड करना है और अंत में हमें घटाना की किरिया जो है घटाने की किरिया सबसे अंत में करनी है तो ये हमें ध्यान रखना है कि इस तरह से जो सवाल आती हैं इन्हें हल करने के लिए सबसे पहले हम क्या करेंगे बच्चो कोश तक हल करेंगे सबसे पहले हमें देखिए फिर से कोश तक हल करना है क्या हल करना है कोश तक इसके बाद हमें क्या करना है भाग करना है भाग के बाद क्या करना है गुड़ा करना है जोड़ करना है और सबसे अंत में घटाना जो है हमें सबसे अंत में करना है घटाने की किरिया तो इसके लिए कहते हैं काको पहले तोड़िये ता पीछे दो भाग गुड़ा करो धन जोड़ दो बाकी देव घटाए अर्थाथ सबसे पहले कोश्टक को हल करिये फिर भाग करिये फिर गुड़ा करिये फिर जोड़ करिये फिर घटाना करिये और ये भी अपने बाई तरफ से करना है इस सवाल को हल करते समय हमें बाई तरफ से ही सवाल को किरिया करते हमें जाना है तो दीजिए देखिए इस उधारन को मैं किस तरह से हल करके आपको बता रहा हूं तो इस तरह के सवाल जो है बेंजक और अक्षरों को उपयोग में सवाल आती है और देखिए इसको हम कि इस तरह से हल करना रहता है ध्यान से अब देखिए कोश्टक सबसे पहले हम हल करेंगे कोश्टक हल करने के लिए इस सवाल को सेंट उसे मैं इसे उताद दिया हमने 25 भागे 5 धान 4 रिर 2 का 3 में गुड़ा किया 3 दूनी 6 आता है यह देखिए मैं हमने 6 लिख दिया यहां पर यानि 2 का 3 में गुड़ा करके हमने रख दिया सबसे पहले हमने कोश्टक हल किया इसके बाद हमें भाग के किरिया करनी है अब भाग के किरिया करने के लिए देखिए 25 में 5 का भाग दिये 5 आ गया धन 4 रिर 6 इसके बाद हमने भाग किया यहां हमने भाग किया और यहां हमने कोष्टक को हल कर दिया कोष्टक को हल कर दिया अब देखिए क्या करना है हमें धान है कि इसके बाद यह गुड़ा हो तो गुड़ा जोड़ हो तो जोड़ अब हम यहां जोड़ की किरिया करेंगे क्या करेंगे यहां जोड़ की किरिया करेंगे नौ मेंसे छे को यदि हम घटा दे रहे हैं, तीन उत्तर आ रहा है, तो इस तरह से इस वेंजक का मान हमको प्राप्त हो गया कि इसका उत्तर क्या होगा, इसका उत्तर आएगा बच्चों, तीन आ रहा है, इस वेंजक का मान तीन है, तो इस तरह से हमें वेंजक हो अक्षरों क उपयोग करके सवाल को ध्यान से हल करना है, सबसे पहले हमें कोस्टक हल करना है, फिर भाग करना है, फिर जोड करना है, ये गुड़ा दिया है तो गुड़ा करना है, जोड के पहले गुड़ा करना है, फिर जोड अंत में हमें घटाना करना है, इस तरह से हमें बेंजक औ में K बराबर 5 व यम बराबर 3 हो तो 5 गुडे K धहन यम बराबर कितना होगा प्रश्न है देखिए K बराबर 5 यम बराबर 3 तो K गुडे ये धान, पांच बरबर कितना होगा? उत्तर परियाय में दिया गया है, पहला परियाय बीश है, दूसरा तेरा है, तीसरा अठाइस है, और चौथा परियाय चालिस है, अठाइक इन चार परियायों में से कोई एक उत्तर है. तो हमें क्या करना है यहां बेंजग अक्षरों का मुल्ड रखकर बेंजग को हल करना है अब हमारा प्रश्ण है यह है प्रश्ण है कि पांच गुड़े के धान यम बराबर कितना होगा तो पांच तो है ही अब के के अस्तान पे हम पांच रख दे रहे हैं और ये धान है धान येम किया है धान के अस्तान पे हम तीन रख दिये अब इस सवाल को देखते हैं पहले हमें इसमें गुड़ा करना है बाई तरब से हमें ध्यान रखना है कि कोश्टक है तो कोश्टक यहां गुड़ा है तो पाँच पचीस हो गया पचीस में तीन हमने जोड़ दिया तो पचीस में तीन जोड़ने पर उत्तर हमें कितना पराप्त हो रहा है 28 पराप्त हो रहा है अर्था इस बेंजग कमान 28 होगा यहां पर और हम उत्तर परियाय को देखते हैं कि परियाय करमांग 3 जो है यह सही उत्तर है तो उत्तर परियाय में जो इस तरह से गोले दिये रहते हैं इन गोलों में हमें चार तीन नमबर के परियाय को उत्तर पत्रिका में तीन नमबर परियाय के गोले को इस तरह से हमें रंगना रहता है ये गोला हमें सही से रंगना रहता है इस तरह से सिस्वरित्ती स्कालर सीप के पेपर में प्रशनाते हैं उसके उत्तर भी हमें दिये रहते हैं और इन चार परियायों में से कोई एक उत्तर सही रहता है तो उत्तर पत्रिका में हमें उन चार परियायों में से जो परियाय सही है उस कर्मांग के गोले को हमें क्या है रंगना है तो देखिए यहाँ परियाय कर्मांग तीन नमबर का उत्तर सही है तो हमने क्या किया तीन नमबर के गोले को इस तरह से रंग दिया प्रस्न क्रमांक तीन हम देखते हैं कि प्रस्न क्रमांक तीन हमारा क्या है देखिए यद एक्स बराबर नौ वाई बराबर शुन और जेड बराबर तीन हो तो एक्स धान कोस्टक है एक्स गुड़े वाई धान जेड रिंड वाई भागे एक्स कोस्टक बंध हो गया इससे सवाल को फिर से देखिये Z धान, कोश्टक यहां दिया गया है यक्स गुड़े वाय, धान जेड रिड़ माय भागे X, कोश्टक बंद हो गया इस सवाल को मान क्या है? हमें बताना है यहाँ उत्तर पर याए देखिये पहला पर याए है, शुन दूसरा परियाय है तीन तीसरा परियाय है नौ और चौथा परियाय है बारा अर्थात सुन तीन नौ बारा इन चार में से कोई एक इसका उत्तर होगा तो हमें क्या करना है वेंजग को अक्षरों का उपयोग जहां दिया गया है हमें बेंजग की जगा पर शंख्य को रखना है और इस सवाल को हमें हल करना है अब देखिए जेड, जेड अर्थाद कितना है 3 है, सवाल हल करने के लिए सेम टू सेम उस तरह से Z बराबर 3 कोष्ठट बंद कर दी X बराबर कितना है एकस बराबर देखिए 9, गुड़े वाई बराबर कितना है, शुन है, धान, फिर जेट बराबर कितना है, तीन है, रिन, वाई बराबर कितना है, शुन है, और भाग, एकस बराबर कितना है, एकस बराबर 9 है, अब देखिए, यहाँ कोष्टक दिया गया है, कोष्टक हम सबस पहले हल कर रहें, तीन धान, नो का शुन में शुन गुडा करेंगे, शुन आ जा रहा है, धान है, तीन हमने लिख लिया, इसके बाद देखिए, रिण है यहां, अब शुन का भाग, यदि हम शुन में नो का भाग दे रहे हैं, तो हमारा उत्तर क्या आएगा, शुन नहीं आ आप सभी जानते हैं शुन में नौ का भाग देने पर नौ शुना शुन आता है इस तरह से तो इसका भी मान शुन हो गया अब देखिए इस तरह से बेंजगो को हमने रख दिया शुन धंतीन रिल शुन ये इसका मान हो गया सबसे पहले हमने क्या किया गुड़ा किया यहां पर यहां भाग किया बाएं तरफ से हमें किरिया करते जाना है अब देखिए यहां बच क्या रहा है अब हम कोश्टक हल कर दे रहे हैं कोश्टीन धंतीन यहां शुन घटाना है यहां शुन है इसका मतलब हो गया कि तीन इसका उत्तर आएगा इस किरिया को करने के बाद तीन तरिका नौ इसका उत्तर आ रहा अर्थात परियाय करमांग तीन जो है यहाँ पर यहाँ पर यह सही उत्तर है तो उत्तर पत्रिका में इस तरह से जो गोले दिये रहते हैं गोलों में हमें क्या करना रहता है रंग ना रहता है लिखना नहीं रहता है इसमें तो परियाय करमांग तीन सही है तो परियाय करमांग तीन के गोले को हम इस तरह से रंग देंगी तो हमें पता चल गया कि इस बेंजग का मान जो है नव आ रहा है तो इस तरह से हमें बेंजा को अक्षनों का उप्विय करके प्रश्नों को हल करना है प्रश्न करमा चार हम देखते हैं बच्चों और इसका एप्षन है देखिए पहला इसका एप्षन है बारा और दूसरा एप्षन है साथ तीसरा अप्शन है पंदरा और इसका चोथा अप्शन होगा शोने तो इस सवाल को क्या करना है हमें हल करना है कि आठ धान बत्तिस भागे आठ रिंड चार गुड़े तीन बराबर कितना प्शन हमारा है आठ धान बत्तिस भागे आठ रिंड चार गुड़े तीन बराबर कितना होगा और उत्तर परिया पहला बारा है दूसरा साथ है तीसरा पंदरा है और चोथा सुन है तीस सवाल को हमें देखिये हल करना है और हल करके हमें सवाल को क्या करना है उसका उत्तर प्राप्त करना है इसको हमने लिख लिया इस तरह से अब हम सबसे पहले इसमें हमें ध्यान है काकु कोष्टक नहीं है भाग है तो सबसे पहले हम इसमें भागती किरिया करेंगे आठ धान, आठ का पहाड़ा चार बार पढ़ेंगे 8, 4, 32 होता है, 4 आ गया रिंड देखिए रिंड उसी तरह से हम सवाल को इसके बाद रिंड यहाँ 4 में 3 का गुड़ा करना है भाग करने के बाद हमको गुड़ा करना है 4 तियाई यह 12 हो जा रहा है यहीं पर हमें किरिय कर ले रहे हैं क्योंकि हमें समय नहीं रहता हमें जल्दी इस सवाल को हल करना रहता है देखिए 8 धन 4 रिंड 12 हमें प्राप्त हो रहा है, इसके बाद हमें क्या करना है जोड करना रहता है पहले कोश्टक है काकू काकू पहले तोड़िए ता पीछे दो भाग गुड़ा करो धन जोड़ दो बाकी देव घटाए अर्थात अभी हमने भाग किया भाग के बाद गुड़ा किया फिर हमें जोड करना है जोड में देखिए 8 में 4 बारा हो गया अब ये 12 है और रिंड 12 12 में से 12 हमको घटाना है अर्थात उत्तर यहां हमें सुन प्राप्त हो रहा है अब देखिए परियाय करमंग चार जो यहां पर है कि सुन है ये सही है और उत्तर पत्रिका में हम चार नंबर परियाय को इस तरह से क्या करेंगे चार नंबर गोले को हम रंग देंगे तो हमें प्राप्त हो जा रहा है कि 8 धन 32 भागे 8 धिन 4 गुड़े 3 बराबर सुन होता है इस तरह से हमें बैंजक और अक्षरों का उप्योग करके सवाल को हल करना है तो आप मेरे इस वीडियो के माध्यम से बैंजक वो अक्षरों का उप्योग किस तरह से होता है इस प्रकार के सवाल को हल करिए और इन सवालों को हल करते समय सबसे पहले आपको कोश्टक हल करना है उसके बाद भाग हल करना है फिर गुणा करना है फिर जोड़ना है और सबसे अंत में आपको घटाना है और इस सारी क्रियाएं हमें बाई और से करते जाना है दाहिने और से सवाल को हल नहीं करना है तो आप इस मेरे वीडियो के माध्यम से बेंजा को अक्षरों का उप्योग करके इस वीडियो के माध्यम से आप सवालों को हल करिए और मेरे आगे आने वाले वीडियो के लिए आप मेरे इस चैनल को लाइक करें सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को दबाएं धन्यवाद सभी को